गुड मॉर्निंग एब्रीबन वेलकम टू आई एस पॉइंट इस दिवाली और आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर शिक्स का लाश्ट टॉपिक तो उस लाश्ट टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले कल की टॉपिक में एक कोश्चन हमारे सामने आया था पहले हम उस कोश्चन को सॉल्व कर लेते हैं क्या आप बता सकते हैं कि खाद तथा गैर खद वस्तूओं का जैविक क्रिशी विधी का उप्यों कर उत्पादन करना सस्था होगा तो सबसे पहले कोश्चन को समझिए क्या आप बता सकते हैं कि खाद यानि खाने वाली बस्तूओं जैसे अनाच, डाले और फल और गैर खद बस्तूओं जैसे जिने हम खा नहीं सकते जैसे लकडी जिसका उप्योग हम भनीचर बनाने में करते हैं, इन बस्तूओं का उत्पादन अगर हम जैविक क्रिशी विधी द्वारा करें, तो क्या उत्पादन सस्ता होगा? यानि हाँ, अगर हम जैविक क्रिशी विधी द्वारा खद और गैर खद बस्तूओं का उत्पादन करते हैं, तो उत्पादन काफी सस्ता होगा क्यों होगा क्योंकि हम जैविक क्रिशी विद्धी द्वारा जब इसका उत्पादन करेंगे तो उसमें हमारी लागत कम लगेगी और हमें लाव अधिक होगा तो जैविक क्रिशी विद्धी द्वारा खाद इवम गैर खाद बस्तों का उत्पादन करना सस्ता होगा इस इट किलियर ओके कम बैक टू दा टॉपिक तो टॉपिक क्या है निसकर्स निसकर्स यानी परिणाम या हम बोल सकते हैं रिजल्ट तो इस चैप्टर को हमने पढ़ा अब उसका निसकर्स क्या रहेगा तो अब हम देखते हैं एक बात तो इसपष्ट हो चुकी है कि जब तक कोई चमतकारी परिवर्तन नहीं होगा ग्रामिन शेत्रों के पिछड़ापन बना रहेगा आज ग्रामिन शेत्रों को अनिक पिरकार के उत्पादक कारियों की और उन्मुक कर बहाँ एक नय उत्पादन के इंद्रों बसहरी बाजारों बेदेशी निर्याद बाजारों सहित के बीच संपर्क सूत्रों की रचना इस प्रकार क्रसी उत्पादन में लगे निवेश पर अधिक प्रतिलाप अरजित करना संभब हो पाएगा एक बात तो इस पश्ठ हो चुकी है कि जब तक कोई चमतकारी परिवरतन नहीं होगा ग्रामिट शेत्रक में पिच्ड़ापन बना रहेगा इसका मतलब है ग्रामिट शेत्र जो है मतलब जो गाउं की शेत्र है उनमें काभी पिच्ड़ापन बना है और उसे इतनी आसानी से खत्म नहीं कर सकते यानि जब तक कोई चमतकारी परिवरतन नहीं हो जाता जब तक ग्रामिट शेत्र से पिच्ड़ेपन को हटाना बहुत मुस्किल है आज ग्रामिट शेत्रों को अनिक पिरकार के उत्पादन, कारियों की और उनमुक कर बहाँ एक नय उस्था और इसपूर्थी का संचार करना आवशक हो गया है यह जरूरी हो गया कि बहाँ के लोगों के अंदर उस्था और इसपूर्थी हो ताकि वो आंगे अच्छे काम कर सकें अपू काम क्या हो सकते हैं ये कारे हो सकते हैं डेरी उद्योग यानि की दूद की डेरी का उद्योग मुर्गी पालन मुर्गी को पाल कर सकते हैं मतश्य पालन यानि मचलियों को पालन फल और सब्जी का उत्पादन फल और सब्जीयों को उगा सकते हैं और ग्रामिर उत्पा के बड़े बाजारों से जोड दिया जाए उनके बीच एक संपर्क सूत्र स्थापित किया जाए तब इससे क्या होगा इस प्रकार किर्षी उत्पादन में लगे निवेज पर आधिक प्रतिलाफ अर्चित करना संबब हो पाएगा इससे क्या होगा कि जोकिसी उत्पादन में हम जो निवेज यानि किर्षी करने में और उसके अच्छे उत्पादन के लिए हम जो निवेज यानि की जो पैसे लगाते हैं उनसे हमें अधिक लाफ हो पाएगा यही नहीं आधारिक संदजना जैसे साक एवं विप्रन, क्रिशी खित्स नीतियां तथक किशक समुदायों एवं राजी किसी विभागों के बीच निरंतर संबाद और समीच्चा इस छेत्रक की पूर्ण समता को प्राप्त करने में सायक है अब साख एवं विप्रन क्या है साख क्या होता है साख एक ऐसा दस्तावेज होता है जिसमें रिंड दाता कर्जदार को पैसा माल अद्वा सेवा है बविसमें बायदे के अनुसार लोटाने के लिए देता है यानि कि एक जो दस्तावेज बनाया जाता है एक डॉकुमेंट होता है जो एक्रिमेंट टाइप का होता है जिसमें जो रिंड दाता होता है यानि जो रिंड देता है कर्जदार को यानि कर्जदार को जो रिंड यानि कि पैसा माल या सेवाएं देता है और वो भविसमें ब हम जो माल खरीदते हैं या हम जो माल बैंचते हैं तो माल खरीदने या माल बैंचने की किरिया या भाब को विप्णन कहते हैं। क्रिशक हित नीतिया, यानि क्रिशक हित नीतिया बैव होती हैं, जो किसानों की हित के लिए जो नीतिया जलाई गई हैं, उन्हें क्रिशक हित नीतिया कहते हैं, इसका मतलब है साग पिप्टन, क्रिशक हित की नीतियां, क्रिशक समुदाय और राज किसी जो विभाग है, उनक के बीज निरंतर जो बाचित होती रहेगी और उनकी जो समीक्चा होती रहे हैं वो इस छेत्र की पूर्ण चम्ता को प्राप्त करने में बहुत अधिक मददकार और सहायक होंगी आज हम परियावरण और ग्रामिण विकास को दो प्रिथक प्रिथक बिसे मान कर ब्यावार नहीं कर सकते यानि कि आज हम परियावरण को और ग्रामिण विकास को दोनों को अलग-अलग मान कर इनके साथ अलग-अलग ब्यावार नहीं कर सकते नई पर्यावरन मृत्य प्रोधोगे की विकल्प के अविश्कार या प्राप्ती की भी आवेशकता है ताकि विविन परिश्थितियों का सामना होने पर भी हम धारणिय विकास की और अग्रिसर हो पाएं मतलब जो नई परियावर्णी मित्त प्रोधोगी की हैं उनसे होने वाले अविस्कार और उनसे जो बड़े-बड़े हमें साधन प्राप्त हो रहे हैं वो आंगे आने वाले धार्णिय बिकास यानी की ऐसा बिकास जो आज तो हो ही राय आने वाली पीडी को भी कोई दिक्कत नादे उसके लिए अग्रिसर हो पाएंगे इन विकल्पों में से प्रतिक ग्रामि समुदाय अपनी इस्थानिये पर यस्थितियों के अनुरूप चियन कर सकता है अधा हमारा पहला काम तो सभी उपलब्द विद्यों में से सर्वश्रेष्ट की पहचान कर उसे चुनना ही होगा ताद पर ग्रामिन विकास के प्रिवोग की उन सप्ल कहानियों से जो देश में विवर्य शेटरों में हो चुकी है ताकि इस ब्याइबारी प्रोवेता की जासके मतलग इन भी कलपों में से पिते ग्राम सम्मूदा है अपनी अपनी इस्थानी परिस्थितियों के अनुरूप चियन कर सकता है यानि किस में सुवीधा है वो किस परिवेस में रह रहे हैं उस अनुसार उन्हें जिस चीज में सुवीधा है न वो उसका चियन कर सकते हैं अथा हमारा पहला काम तो सभी उपलब्द विदियों में से सर्विस्ष्ट की पहचान कर उसे चुनना हुआ यानि हमारा सबसे पहला काम है जो सबसे सेष्ट विदि है उत्पादन करने की उसे चुनना हमारे लिए अत्यंत जरूरी है ताथ पर ग्रामीन विकास के प्रयोग की उन सफल कहानियों से है जो देश में विविन छेतरों में हो चुकी है यानि ग्रामीन विकास की जो सफल कहानिया है जो देश के विविन छेतरों में यानि देश में जो कहीं कहीं ऐसे छेतर हैं जा ग्रामीन विकास करने के लिए जो प्रयोग किये गए थे वो तफल हो गए ताकि इस ब्रभारिक प्रिशिशन यानि की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग जो है न प्रिकिरिया को और गत्य प्रिदान की सकती है अगर हम ये देख लें कि देश में किस चेत्र में किस चीज से फायता हुआ है यानि हम उस सर्विस रिष्ट चीज को अगर हम देख लेते हैं तो ट्रेनिंग सफल हो सकती है ग्रामिन विकास अपने आप में एक बहुत बिश्थित सब्द है पर मुल रूप से इसे सामाजिक आर्थिक विकास में पिछल रहे ग्रामिन छेत्रों के विकास की एक सुनियोजित कारिविधी माना जा सकता है ग्रामिन विकास जो है वो अपने आप में बहुत बड़ा सब्द है पर हम इसे सामाजिक और आर्थिक तरीके से ग्रामिन छेत्रों में जो पिछल रहे लोग हैं यानि जो ग्रामिन छेत्रों में जो पिछला पन है उसके विकास की एक सुनियोजित कारिविधी जो है वो हम ग विकास को कह सकते हैं ग्रामिण छेत्रों की बास्तिफिक संभाव्यता को पाने के लिए बैंकिंग, विप्रन, भंडारन, परिवहन संचारादी की आधारिक संरशना के परिमान और गुर्वथता को सुधारना होगा मतलब ग्रामिन चेत्रों की जो बास्त्विक संभाव्यता है उसको पाने के लिए हमें गाम में बैंकिंग, विप्णन यानि मार्केटिंग, भंडारन यानि की चीजों को रखने की सुभीता परिवेहन चीजों को ले लाने, ले जाने यानि गाम से सहर ले जाने के और संचार, आधिकी आधारिक संदशना के परिमान और गुर्वत्ता को सुधारना होगा जिससे ग्रामिन चेत्र में बिकास होगा पसुपालन, मतशुपालन और अने गैर क्रिशी कारियों को अपनाया जाना चाहिए इस बितिकरण से ना केवल क्रिशी के जोकिंग कम होंगे बलकि साथ ही हमारे बिसाल ग्रामिन जन समुधाय को उतपादक धारनी अजिविका के लिए बिकल्प भी सुलब हो पाएंगे यानि पसुपालन, मतशुपालन और गैर क्रिशी कारियों को अपनाया जाना चाहिए इस से क्रिशी करने के जोकिंग तो कम होंगे ही साथ में बिसाल ग्रामिन जन समुधाय को उतपादक धारनी अजिविका के लिए एक नए बिकल्प भी सुलब हो पाएंगे यानि जो धा अजिविका है यानि जीवन जीने के लिए नए बिकल्प भी मिल सकते हैं परियावर्णी अजिश्टी से धारनी उतपादन प्रकिरिया के रूप में आज जैविक क्रिशी का महद्व निरंतर बढ़ आए इसे और प्रोसाहित किया जाना चाहिए परियावर्णी प्रपिक को यहीं खतम करते हैं कल से हम नियू चैप्टर चैप्टर सेवन स्टार्ट करेंगे ओके